दोस्तों, आप सभी ये बात जानते हो कि हमारे एमआरएफए टेंडर को 15 सालों से भी ज़्यादा लेट हो गया है। इतना लेट होने के बाद भी अभी तक भी हम इस टेंडर को फाइनल नहीं कर पाए हैं। इन 15 सालों में इस टेंडर को लेकर कुछ प्रोग्रेस हुई है तो वो केवल इतनी हुई है कि पहले इस टेंडर का नाम एमएमआरसीए हुआ करता था और अब इस टेंडर का नाम बदलकर एमआरएफए कर दिया गया है। जो लोग एमआरएफए टेंडर के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, वो केवल इतना समझ लीजिए कि इस टेंडर के दौरान हमारी वायुसेना 114 की संख्या में फाइटर जेट को दूसरे देशों से खरीदना चाहती है। फ़िलहाल इस टेंडर में दुनिया के कई अलग-अलग देशों की तरफ़ से 4.5 जनरेशन के सबसे बेहतर फाइटर जेट भारत को ऑफ़र किए गए हैं। इस टेंडर में अमेरिका की तरफ़ से भारत को F-15EX, फ्रांस की तरफ़ से Rafale, Eurofighter Typhoon, Gripen E, F-21 fighter jet, F A eighteen super Hornet जैसे फाइटर जेट भारत को ऑफ़र किए गए हैं और रशिया की तरफ़ से इस टेंडर को पाने के लिए अपने मिग 35, सुखोई 35 जैसे फाइटर जेट भारत को ऑफ़र किए गए हैं। इस समय सभी देश इस टेंडर को लेने के लिए अपना एड़ी चोटी का जोड़ लगा रहे हैं, क्योंकि ये टेंडर 20 बिलियन डॉलर का एक मेगा टेंडर होने वाला है। और आप सभी ये बात भी जानते ही होंगे कि जल्द ही भारत के अंदर तरंग शक्ति नाम का एक युद्ध अभ्यास होने वाला है, जहां पर कई अलग-अलग देशों की वायुसेना इस टेंडर में हिस्सा लेने आने वाली है। और इस युद्ध अभ्यास के दौरान कई फाइटर जेट ऐसे आएँगे जिनको इस समय एमआरएफए डील में भारत को ऑफ़र किया गया है। इन फाइटर जेट का तरंग शक्ति युद्ध अभ्यास में आने का यह फायदा होगा कि हमारी वायुसेना इस युद्ध अभ्यास के दौरान इन फाइटर जेट को अच्छे से इवेल्युएट कर सकेगी। इस युद्ध अभ्यास में यूरोफाइटर टाइफून फाइटर जेट आने वाला है और अब बताया यह जा रहा है कि अमेरिका इस युद्ध अभ्यास के दौरान अपने F-15E फाइटर जेट को लेकर आने वाला है। F-15E फाइटर जेट को बोइंग द्वारा बनाया जाता है और बोइंग की तरफ से भारत को बोला गया है कि यदि भारत की तरफ से हमारे F-15E फाइटर जेट को लिया जाता है तो इस फाइटर जेट को भारतीय वायुसेना 2070 तक काफी आसानी से ऑपरेट कर सकेगी। ऐसा बोइंग की तरफ से इसलिए भी बोला गया है क्योंकि बोइंग की तरफ से ये प्लानिंग की गई है कि हम 2070 तक F-15E फाइटर जेट के स्पेयर पार्ट की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। और इस समय देखा जाए तो जो ये अमेरिका का F-15E फाइटर जेट है, इसको फायर पावर के मामले में हरा पाना किसी भी फाइटर जेट के बस का बात नहीं है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये फाइटर जेट अपने साथ एक बार में 22 मिसाइलों को कैरी कर सकता है और 22 मिसाइल कितनी ज्यादा होती हैं आप केवल इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि जो हमारी नौसेना के लिए ZBF फाइटर जेट बनाया जा रहा है, ये फाइटर जेट एक बार में अपने साथ केवल 11 ही मिसाइलों को लेकर जा सकेगा। वहीं पर F-15E फाइटर जेट एक बार में 22 मिसाइलों को अपने साथ लेकर जा सकेगा।
इस समय जो रफाल फाइटर जेट है, वो अपने साथ में एक बार में चौदह मिसाइलों को लेकर जा सकता है। इससे ये बात तो पूरी तरीके से साफ़ है कि फायर पावर के मामले में F-15E फाइटर जेट को हरा पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा और आगे चलकर कोई भी देश इस तरीके के फाइटर जेट को नहीं बना पाएगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमारी वायुसेना को F-15E फाइटर जेट को लेना चाहिए या फिर आपका ये मानना है कि हमको रफाल फाइटर जेट को ही फ्रांस से लेना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.